देश के इतिहास में और Supreme Court की इतिहास में बहुत कम बार ऐसा होता है कि एक ऐसा केस आता है जिसके बारे में लोग दशकों के बाद भी बात करेंगे। अगर आज के डेट में हम बोले तो केशवानंद भारती केस ले लीजिए, एडीएम जबलपुर केस ले लीजिए, Supreme Court की ये सारी जजमेंट्स आज तक डिस्कस होती है, डिबेट होती है, उनको कोट किया जाता है। हम आज उस टाइम पर हैं जब ऐसा Supreme Court का एक और जजमेंट है जिसको दशकों के बाद भी याद रखा जाएगा और जिसने वो जजमेंट दी, जिसने उस जजमेंट को नहीं सुना या सुना, उसके बारे में भी आलोचना जरूर होगी। Electoral bonds केस क्या है, इसके ऊपर हमने एपिसोड बनाकर बताया है आपको। Supreme Court ने जो SBI को हिदायत दी थी वो SBI ने क्यों नहीं मानी, उसको Contempt माना जा रहा था, बहुत लोग कह रहे थे कि Contempt of Court होना चाहिए। फिर कैसे, अ, SBI ने अपने पैर घसीटे उस मामले में, और यहां Election Commission का भी क्या रोल है, इस पर हमने सारे एपिसोड्स बनाकर आपको दिखाए हैं। जब Supreme Court का अब लेटेस्ट सिटिंग बैठा, जब Supreme Court ने SBI को बोला हम तुम्हें नोटिस पर डाल रहे हैं, ये तुम्हारी लास्ट वार्निंग है, उसके बाद फिर SBI ने खैर आनंद फानंद में काम किया, चार महीने जो बात बता रही थी वो एक ही दिन में करके दे दिया। लेकिन क्या अभी भी electoral bond का सत्य हमारे सामने आएगा? हां, Election Commission के पास इंफॉर्मेशन तो चली गई है, Election Commission को पंद्रह तारीख को पांच बजे तक ये इंफॉर्मेशन हमारे सामने रखनी है। लेकिन क्या वो इंफॉर्मेशन पूरी होगी? क्या उस इंफॉर्मेशन से डेमोक्रेसी कुछ हद तक बच पाएगी? ये जो साठगांठ है पैसे और पावर का, क्या हमें समझ में आएगा? ये सारी चीजें आज समझने की कोशिश करते हैं DESHBhakt के स्पेशल एपिसोड में। देखिए, नाना करते करते, पैर घसीटते घसीटते अब SBI ने एफिडेविट आज मालूम चला है, अब तो कल काम कर दिया था, आज एफिडेविट देकर बोला कि नहीं नहीं देखिए Supreme Court, आपने जो हमें चीज बोली थी, आपने जो इंफॉर्मेशन मांगी थी, वो हमने Election Commission को दे दिया है। अब Election Commission के पास कितना इंफॉर्मेशन गया है, वो सीक्रेट मैचिंग नंबर गया है या नहीं गया है, एफिडेविट उस चीज पर एकदम चुप है। और अगर ये unmatched information Election Commission publish कर भी देती है तो क्या उससे पर्दाफाश हो पाएगा उन लोगों का जो पॉलिसी खरीद रहे थे, जो सरकार से फेवर खरीद रहे थे? वो जानने की जरूरत है। और ऑफ कोर्स Election Commission में भी क्या गोची चल रही है कि तीन मेंबर Election Commission में आज सिर्फ एक बंदा है, प्रधानमंत्री दो और इलेक्शन कमिश्नर्स की नियुक्ति करने वाले हैं अगले ही कुछ दिनों के अंदर। सबसे पहले समझ लेते हैं हुआ क्या है, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन इस पूरी स्टोरी में क्या है। SBI ने आज अपने कंप्लायंस एफिडेविट में सबमिट करके Supreme Court को बता दिया कि देखिए आपने जो इंफॉर्मेशन मांगा था हमने दे दिया, दो साइलोज जो थे हमने दे दिया। एक साइलो में जो electoral bond जिसने खरीदे हैं, जिस डेट पर खरीदे हैं और कितने के खरीदे हैं, ये एक सेट ऑफ इंफॉर्मेशन हमने दे दिया है। दूसरे सेट ऑफ इंफॉर्मेशन पे हमने उन पॉलिटिकल पार्टीज के नाम दिए हैं जिन्होंने इन बॉन्ड्स को रिडीम कराए हैं, किस डेट पर रिडीम कराए हैं, कितना डिनोमिनेशन, कितना मोटा वो electoral bond था जिसको वो रिडीम कराया है। लेकिन ये दो अलग-अलग इंफॉर्मेशन सेट दिए गए हैं, इन्हें मैच नहीं कराए गए हैं, जो कि Supreme Court ने बाय the way मांगा भी नहीं था, उस पर हम आते हैं।
लेकिन सबसे क्रिटिकल चीज जो है इस एफिडेविट में, उस चीज का कोई मेंशन नहीं है कि वो यूनिक कोड जो electoral bond के ऊपर छपा होता है, जो अल्ट्रा वायलेट लाइट से दिखता है, जिसे यूज किया जा सकता है ये दो सेट ऑफ डेटा को मैच करने के लिए, क्या वो इंफॉर्मेशन Election Commission को सप्लाई किया गया है? क्या Election Commission इस इंफॉर्मेशन को बाहर रखेगी? चाहे Supreme Court चाहे SBI को चार महीने लगते, लेकिन क्या लोगों को वो अवसर मिलेगा कि उस यूनिक नंबर से ये डेटा को मैच कर दिया जाए? देखिए, इसमें भी कोई डाउट नहीं है कि अगर ये नंबर नहीं भी दिया जाए तब भी काफी सारा डेटा मैच किया जा सकता है, लेकिन उसकी जो सैंक्टिटी होती है, उसकी जो लीगैलिटी होगी, वो थोड़ी सी कम होगी। समझाता हूं कैसे। अभी तो data Election Commission of India को एक पेन ड्राइव में दो पीडीएफ डॉक्यूमेंट्स में दिया गया है जो कि पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। एक एनवलप दिया गया है जिसमें ये पासवर्ड्स लिखे भी गए हैं और ये chief election commissioner Rajiv Kumar को दे दिए गए हैं। राजीव कुमार इंटरेस्टिंगली अभी बस हाल ही में इकलौते रह गए हैं इलेक्शन कमिश्नर। तीन मेंबर Election Commission से इकलौते इलेक्शन कमिश्नर रह गए। वो भी अपने आप में एक स्ट्रेंज स्टोरी है, उसको भी हमने पूरी तरीके से दर्शाया है यहां देशभक्त पर। वो एपिसोड देख लीजिएगा कि Election Commission में भी क्या गोची चल रही है। ओवरऑल 22,217 बॉन्ड्स खरीदे गए थे 1 अप्रैल 2019 से फरवरी 15, 2024 तक। इनमें से 22,030 बॉन्ड्स को रिडीम किया गया है। अब जिसको मैच करना है बैठ के मैच कर ले। अब Election Commission ये अनमैच डेटा 15 मार्च 5 बजे तक पब्लिश करेगी। अब क्या इससे पूरा सत्य सामने आएगा? ये रही कोर बात। जो पिटिशनर्स हैं, association of democratic reforms, ADR, जो पिटिशनर्स, जो लॉयर्स हैं, जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जैसे प्रशांत भूषण, उनका यह मानना है कि ये जो यूनिक नंबर SBI दे रहा था, चाहे आप मैच करके दो ना दो, लेकिन ये जो अलग-अलग साइलोस में है, ये यूनिक नंबर तो आप हमें दोगे। ये जो एफिडेविट है वो इस यूनिक नंबर के बारे में बात नहीं करता, और मैं इसीलिए बार-बार यहां देशभक्त पर कह रहा हूं कि हर कोशिश की जाएगी कि ये इंफॉर्मेशन क्लियरली बाहर ना आए, और अगर बाहर आए तो एक डिस्प्यूटेड फॉर्मेट पर बाहर आए। और मैं आज आपको दिखाऊंगा कि कितने लेवल्स पर कोशिश की जा रही है। देखिए, अगर आप इस अल्फान्यूमेरिक कोड को पब्लिक नहीं करोगे जो कि अल्ट्रावायलेट लाइट के अंदर आएगा, तो इसमें एक स्पेकुलेशन का एंगल आ जाएगा कि ये तो आपने मैच लगाया है, हो सकता है आप सही हो, हो सकता है आप गलत हो। अब SBI इसमें कहती है कि देखिए ये नंबर जो है, ये जो अल्ट्रावायलेट लाइट में ये जो अल्फान्यूमेरिक डिजिट है, इसको हमने कोई कोर बैंकिंग नेटवर्क में रिकॉर्ड ही नहीं किया था, ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट पे है ही नहीं, और अगर ये नंबर नहीं है तो ये 100% मैच करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और SBI कहती है इसीलिए हमने इसको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में रखा ही नहीं था।
उधर सीनियर लॉयर प्रशांत भूषण जो एडीआर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि भैया पूरा पर्पस इस एक्सरसाइज का है कि वोटर को मालूम चले कि किसने किसको कितने पैसे दिए, ये इसका राइट टू इंफॉर्मेशन है। अगर मैं एक वोटर हूं, मैं जानना चाहता हूं कि कौन सा इंडस्ट्रियलिस्ट किस पार्टी को उसने क्या दिया और उस पार्टी ने उसको रिटर्न में क्या दिया। SBI कह रही है कि भैया both sets of unique data अगर नहीं होगा तो फिर हम इसको Contempt of Court मानेंगे और हम एक और पिटिशन फाइल करेंगे, ये प्रशांत भूषण का कहना है। उधर जगदीप चोकार जो फाउंडर मेंबर और ट्रस्टी है एडीआर के, वो कह रहे हैं कि अगर ये इंफॉर्मेशन ना भी मिले लेकिन तब भी बहुत इंफॉर्मेशन तब भी मिल जाएगी क्योंकि इसमें क्विड प्रो क्यो हमें समझ में आएगा। वो कह रहे हैं कि देखिए हम तो तैयार हैं, हम तो मैचिंग करेंगे और अगर कोई और बड़ी अड़चन, देखिए अभी भी बोला जा रहा है, अगर कोई और बड़ी अड़चन, कोई और रोड ब्लॉक ना लगाया जाए तो इन डेटा सेट्स को मैच करके हम काफी हद तक इंफॉर्मेशन ले आएंगे और दूसरा कॉन्स्टिट्यूशनल एक्शन जो भी अवेलेबल होगा हम वो भी लेंगे। माने अगर इसको हम Contempt of Court प्रूव कर सकते हैं तो हम वो भी प्रूव करेंगे। अब मान लेते हैं, अब मान लेते हैं वर्स्ट केस सिनेरियो कि चलो Election Commission ने अब कुछ भी नहीं किया, ये जो सेट ऑफ डेटा है बिना किसी और अड़चन के इसको पब्लिश कर दिया, मैच नहीं किया, तो आप बोलोगे इसमें क्या फायदा है? क्योंकि अगर मैच नहीं किया किसने कितने को दिया तो उससे क्या फायदा है? सोचिए, बिना मैच करके मैं आपको फायदे गिनाता हूं और यही है मजा डेमोक्रेसी का, यही है मजा उन लोगों का जो अभी भी अपना काम एज अलर्ट अवेयर सिटीजनरी किए जा रहे हैं, सवाल पूछे जा रहे हैं। अंजलि भारद्वाज से मैंने बात किया जो कि काफी एक रिनाउंड आरटीआई एक्टिविस्ट हैं। उन्होंने कहा कि देखिए अगर आप अनमैच्ड डेटा भी ले लेते हैं तो आपको यह मालूम है कि कौन सी कंपनी, कंपनी किसको दिया नेम, कौन सी कंपनी कितना खरीदा, कब खरीदा, यह आपको मालूम है, एक set of data without match. अब आप इस इंफॉर्मेशन से यह पता लगा सकते हो कि जिन कंपनीज ने electoral bond खरीदे उनमें से कितने हैं जिन्हें लोन वेवर दिया गया, उनमें से कितने कंपनी है जिनके नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स थे, उनमें से कितने कंपनी है जिनके ओनर्स बाहर भाग गए हैं, उनमें से कितने कंपनी है जिनको बॉन्ड देने के बाद गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स मिला, प्रोजेक्ट्स मिला। अब आप कह सकते हो कोइंसिडेंस है, अब वो लोगों की इंटेलिजेंस पर है जब हम ये डेटा बाहर निकालेंगे। कितनी कंपनी है जिनके अगेंस्ट इन्वेस्टिगेशन चल रहा था कई टाइम से, लेकिन देखा गया कि बॉन्ड्स देने के बाद वो इन्वेस्टिगेशन एकदम रुक गई, ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। कितने कंपनीज हैं जो लॉस मेकिंग है लेकिन तब भी उन्होंने electoral bond खरीदा। अब ये सारा इंफॉर्मेशन देखिए आपको मिल जाएगा सिर्फ एक साइलो ऑफ इंफॉर्मेशन को लेकर। यह भी नहीं देखा आपने कि किस पार्टी ने कितना पैसा लिया, सिर्फ किस पार्टी ने कितना खरीदा और उसको कितना मेवा मिला, उसमें से ही सारा इंफॉर्मेशन काफी हद तक बाहर आ सकता है। अब सवाल यह है कि हो सकता है कि पार्टीज ने अपने नाम पर electoral bond ना ही खरीदे हो, वेरी स्मार्ट है, हम तो भोले भाले लोग हैं, हमें यह सब कैसे पता। लेकिन इस सिर्फ इस डेटा से इसीलिए यह भी मालूम चल जाएगा कि इनमें से कितनी शेल कंपनीज हैं, और अगर शेल कंपनीज ज्यादा हैं तो यह तो हमारे डेमोक्रेसी का और भी ज्यादा मजाक है कि इतनी सारी शेल कंपनीज ने करोड़ों अरबों रुपए दिए हमारे पॉलिटिकल पार्टीज को। ये शेल कंपनीज तो चाइना से भी हो सकती हैं, तो क्या चाइना का पैसा आ रहा है? और सबसे बड़ी पार्टी किसको है जिसको पैसा मिला? बीजेपी को 3 times more than all the other political parties पैसा मिला है। मेजॉरिटी चंक जो आपका है, एडिटर आपको दिखा देगा, ग्राफिक्स चला दो भाई एडिटर, आपको दिख जाएगा कि बीजेपी को कितना पैसा मिला है। क्या इसीलिए हर हथकंडा अपनाया जा रहा है कि ये इंफॉर्मेशन बाहर ना आए? वैसे इंफॉर्मेशन तो ऑपोजिशन पार्टीज के लिए भी एम्बैरेसिंग होगी, क्योंकि ए एंड ए ने, बड़े भैया ने और मोटे भाई ने पैसा तो कांग्रेस पार्टी और दूसरे पार्टीज को भी दिया होगा, शायद उन्होंने इसीलिए चुप्पी साधे हुए हैं, वो भी इस चीज को चाहते नहीं है पूरी तरीके से कि ये बाहर आए, और इसीलिए हर किस्म का अटेम्प्ट किया जा रहा है। अभी आप लेटेस्ट एग्जांपल देख लीजिए, Supreme Court का वर्डिक्ट आ चुका, Supreme Court की सिटिंग हो चुकी, Supreme Court का वार्निंग जा चुका, उसके बाद senior advocate Adish C Agarwal, president of the Supreme Court Bar Association, कोई ऐरे गहरे लॉयर नहीं है, president of Supreme Court Bar Association, चिट्ठी लिखकर कह रहे हैं, राष्ट्रपति जी मैं आपसे विनती कर रहा हूं कि इस जजमेंट को रुकवा दीजिए। लॉजिक दिया गया है, आप सोचिए Supreme Court का इतना बड़ा फैसला आया है, उसको रोकने की कोशिश हो रही है कि देखिए नहीं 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 ये गलत हो रहा है, Election Commission of India ये जो डोनेशंस को पब्लिक करने जा रही है ये कॉर्पोरेट एंटिटीज के लिए खराब होगा, क्योंकि जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है और ये जो कॉर्पोरेट फ्रीडम है उसका ये इसको तो खत्म कर देगा, क्योंकि भैया ये तो राइट है ना, आप एक प्राइवेट इंफॉर्मेशन है, आपने बोला है कि डोनेशन प्राइवेट रहेगा, उसको आप पब्लिक कर दे रहे हो, ये तो आप उनके साथ बिट्रेयल कर रहे हो, उसको रोका जाए। I therefore request your good self to withhold the enforcement of the Honorable Supreme Court judgment in the electoral bonds case by seeking a presidential reference to the matter. Till the reference is heard and answered, the Honorable Supreme Court shall not give effect to its verdict of March 11, 2024. माने जो electoral bonds को अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित किया गया था, राष्ट्रपति महोदय इसे रोकें। अब हमने भी कहा कि भाई ये कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन है, इसके बारे में तो हमने कभी नहीं पढ़ा था कि राष्ट्रपति एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट माने एक जिस चीज को जिसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया है उसे रोक सके। ये कौन सा नया लॉ आ गया है? अब Supreme Court के बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट है, उनको तो लॉ मालूम होना चाहिए ना। लेकिन अगले कुछ ही घंटों में समझ में आया कि देखिए पॉलिटिक्स कहां तक चली गई है और उसको रोकने की क्या-क्या कोशिश हो रही है। Supreme Court बार एसोसिएशन ने अपने आप एक चिट्ठी लिखी है कि भैया देखिए प्रेसिडेंट जो हमारे हैं इन्होंने खुद ही लिखा है ये यूनिलैटरल है, हम इसे कंडेम करते हैं, ये बार एसोसिएशन का ओपिनियन नहीं है और हम Supreme Court की इस तरीके से ना आलोचना कर रहे हैं और ना हम Supreme Court को इंसल्ट कर रहे हैं। और जिस आर्टिकल 143 की बात की थी ये प्रेसिडेंट साहब ऑफ द बार एसोसिएशन ने, वो सिर्फ प्रेसिडेंट को इतना पावर देता है कि Supreme Court के साथ सलाह मशवरा कर ले कि अगर ऐसा कुछ फैक्ट है। कोई पावर नहीं है हमारे प्रेसिडेंट के पास, और इसीलिए हमारे प्रेसिडेंट को रबर स्टैंप बोला जाता है कि Supreme Court के एक इतने बड़े फैसले को वो होल्ड पे डाल दे या ओवरटर्न कर दे। लेकिन डिफायंस तो हो रही है। Supreme Court को हर दूसरे स्टेप पर चैलेंज किया जा रहा है। आप सोचिए, Supreme Court को चैलेंज किया जा रहा है हर दूसरे स्टेप पर। कितने लोगों ने हमें कमेंट करके बोला है कि ऑर्डिनेंस तो सरकार ले आएगी, ये तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल मीन है, तो इस पर ऑर्डिनेंस नहीं आ सकती है, नहीं तो ऑर्डिनेंस भी आ चुकी होती। और आप देखिए कोर्ट में, अगर आपने कोर्ट की प्रोसीडिंग्स नहीं देखी तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा, क्योंकि इतना लंबा लिंक लगाना और अभी आपको सुनाना बहुत मुश्किल होगा। लेकिन देखिएगा आप कि किस तरीके से Supreme Court को मिसगाइड करने की कोशिश हो रही है, बातों में फंसाने की कोशिश हो रही है, ऊंचे ऊंचे टर्मिनोलॉजीज और अंग्रेजी झाड़ कर किस तरीके से हमारे डेमोक्रेसी को भटकाने की कोशिश हो रही है। अरे Supreme Court ने क्या बोला था? Supreme Court ने यह बोला था कि भैया देखो, हम आपकी एप्लीकेशन को डिसमिस कर रहे हैं, आपको एक्सटेंशन नहीं मिलेगा। कितने दिन की एक्सटेंशन मांगी थी? चार महीने बाद, इलेक्शन के बाद आके बात करना, जैसे लंच आवर है इलेक्शन। कोर्ट ने बोला कि आपके पास इंफॉर्मेशन ऑलरेडी अवेलेबल है बैंक के पास, दो अलग अलग साइलोज में आपके पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल है और 12 मार्च बिजनेस खत्म होते होते शाम तक ये इंफॉर्मेशन आपके पास आनी चाहिए। 15 फरवरी को याद है ना आपको, electoral bonds को स्ट्राइक डाउन कर दिया था। Supreme Court ने बोला था कि ये violative of the art of the fundamental, माने बेसिक राइट जो हमारा है कि राइट टू इंफॉर्मेशन, उसको वायलेट करता है, आर्टिकल 19(1) ए को वायलेट करता है। इस पर पूरा एपिसोड है, उसको देख लीजिएगा। और उसी रूलिंग में Supreme Court ने कहा था कि SBI सारे details of electoral bonds purchased since April 12, 2019 को Election Commission को दे दे by the sixth of March. SBI ने क्या किया? देखिए कितनी तरीके से गोची हो रही है। Supreme Court ने कभी बोला ही नहीं था कि आपको बायर और और जो जिसने रिडीम किया है उसको मैच करके देना है। SBI ने इस जजमेंट को इस तरीके से रीड किया कि बोला गया कि नहीं नहीं, मुझे तो ये मैच करके देना होगा और मैच मैं अभी कर नहीं सकता हूं, इसीलिए मुझे जून थर्टीएथ तक का टाइम चाहिए, क्योंकि इतना complexity of decoding the data है। सीनियर एडवोकेट हरीश साल्वे जो SBI को रिप्रेजेंट कर रहे थे, बार बार एक ही चीज को रिपीट किए जा रहे थे कि भैया बॉन्ड्स तो अलग अलग इंफॉर्मेशन साइलोज में स्टोर्ड है, इसीलिए इतना डिले है, इसीलिए इतना कॉम्प्लेक्स है। यहां बात Supreme Court की माननी पड़ेगी और सलाम ठोकना पड़ेगा Supreme Court को। Chief justice of India Chandrachud सीधे सीधे पॉइंट आउट करते हैं कि भैया कोर्ट ने तो कभी आपको डायरेक्शन ही नहीं दिया था कि आपको मैचिंग एक्सरसाइज करना है, आपको तो ये जो इंफॉर्मेशन आपके पास रेडिली अवेलेबल है उसको बाहर निकाल देना है, उसको पब्लिश कर देना है, उसको Election Commission of India को देना है। और रही बात कि SBI पिछले कुछ दिनों से क्या कर रही थी, यह बात भी जस्टिस चंद्रचूड़ ने पूछी कि 26 दिन हो गए हमारे ऑर्डर को, कोशिश तो की होगी ना आपने, बताइए आपने कितने electoral bonds मैच कर दिए, कितने पॉलिटिकल पार्टीज ने कितने किए, बताइए आप। वहां भी हरीश साल्वे कहता है नहीं ब, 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 हम बताएंगे आपको, हम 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 अपने हम अपने एफिडेविट में हम आपको बताएंगे। आप सोचिए फ्रस्ट्रेशन हमारे Supreme Court का जब इतनी सारी उल्टी सीधी चीजें हो रही है, जस्टिस खन्ना कह रहे हैं कि अच्छा मैं आपको बताता हूं कैसे करते हैं। आपके पास सील्ड एनवेलोप में इंफॉर्मेशन है, आप एनवेलोप को खोलिए, सील कवर को खोलिए, नाम को निकालिए और डिटेल्स पब्लिश कर दीजिए। Highest paid lawyer, most powerful lawyer को Supreme Court बता रहा है कि देखो एक एनवेलोप कैसे खोला जाता है, एक लिफाफा कैसे खोला जाता है और इंफॉर्मेशन कैसे निकाली जाती है। उसके बाद बोला जाता है अच्छा ठीक है, तीन हफ्ते का और टाइम दे, तीन हफ्ते और दे दीजिए हमें। फाइनली मेरे ख्याल से और आर्ग्यूमेंट ना करते हुए चीफ जस्टिस ने सीधे सीधे बोला कि भैया देखो, जो इंफॉर्मेशन हमने मांगा था वो आप सीधे सीधे एक दिन के अंदर निकालिए और उस इंफॉर्मेशन को Election Commission को दीजिए। Election Commission 15 मार्च को उसको पब्लिश करेगी। अब बॉल Election Commission के पास है और वहां भी स्मूथ नहीं है, और इसीलिए हमने भी थोड़ा टाइम लेकर ये एपिसोड बनाया, क्योंकि हम अभी भी मानने को तैयार नहीं है कि सरकार इस प्रोसेस को, इस प्रक्रिया को, Supreme Court के वर्डिक्ट को बिना किसी और अड़चन मान लेगी। और Election Commission हमारे तीन क्यों है? पहले एक होते थे नाइंटीज़ में, फिर तीन क्यों बनाए गए? जिससे एक इलेक्शन कमिश्नर पूरे प्रोसेस को कंट्रोल ना कर सके, चेक एंड बैलेंस हो। लेकिन ये सारा प्रोसेस होने के सिर्फ दो दिन पहले अरुण गोयल सडनली हमारे इलेक्शन कमीशन कमिश्नर रिजाइन कर देते हैं। क्यों रिजाइन करते हैं, कहां जा रहे हैं, हमें कुछ नहीं पता है, एकदम चुप्पी है उस मैटर पर, हेल्थ कंसर्न बोलकर सडनली हमारे देश के इलेक्शन कमिश्नर रिजाइन कर देते हैं इलेक्शन से कुछ दिन पहले, और कुछ ही घंटे पहले जब यह पूरा इंफॉर्मेशन Election Commission को आने वाला था ऑफ electoral bonds. अब सवाल यह है कि अगले दो दिनों में क्या कोई बॉन्ड के साथ छेड़खानी होगी या चुपचाप Election Commission बिना किसी और रोकटोक ये पूरा इंफॉर्मेशन बाहर निकाल देगा। ऑलरेडी सीरियल नंबर शायद नहीं है। अब पंद्रह तारीख तक तो रुकना पड़ेगा और फिर देखना पड़ेगा। और उसी पंद्रह तारीख को प्रधानमंत्री मोदी दो नए इलेक्शन कमिश्नर चूज कर रहे हैं। आप देख रहे हैं कितनी फकीरी हो रही है। प्रधानमंत्री के पास अब हक है, क्योंकि जो नया इलेक्शन कमिश्नर्स लॉ है उसमें प्रधानमंत्री, उनके नॉमिनेटेड किए गए एक union minister and one leader of opposition decide करेगा कि हमारे देश के इलेक्शन कमिश्नर कौन होंगे। टू वन मेजोरिटी हमेशा प्रधानमंत्री के पास ही रहेगी। इस पर बहुत बार बोला गया कि नहीं नहीं पहले भी तो प्रोसेस क्लियर नहीं था, प्रोसेस पहले क्लियर नहीं था, कांग्रेस के टाइम पर क्लियर नहीं था तो हम भी क्लियर नहीं रखेंगे, कांग्रेस करप्शन करता था तो हम भी करप्शन करेंगे, कांग्रेस पचास साठ सीट पर आ गया आप भी आ जाओगे क्या? दुख की बात यह है कि ऑपोजिशन इस पूरे मामले पर काफी हद तक साइलेंट ही है, क्योंकि वो भी ज्यादा बोल नहीं पाएगी, क्योंकि जब इलेक्टोरल डेटा बाहर आएगा तो पता चलेगा कि कौन सा बड़ा बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट जिसने पैसा बीजेपी को भी दिया है, पैसा कांग्रेस को भी दिया है, और फिर आप जानते हैं नैरेटिव मशीनरी कैसे चलेगी, गोदी मीडिया कैसे चलेगी। लेकिन दुख की बात इसलिए भी है कि जहां प्रधानमंत्री और उनके एक मंत्री मिलकर Election Commission को चूज करेंगे, जहां चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को बाहर फेंक दिया गया, इतना सही सोल्यूशन दिया था Supreme Court ने कि एक चीफ जस्टिस रखिए, एक लीडर ऑफ ऑपोजिशन रखिए, एक प्रधानमंत्री रखिए, लेकिन उस सजेशन को डस्टबिन में फेंक दिया गया। और इसीलिए एडीआर ने अंडर प्रशांत भूषण एक और केस फाइल किया है कि इसकी सुनवाई हो, ऑपोजिशन नहीं, ये सारा काम सिविल सोसाइटी कर रही है। हमारे जो कुछ लॉयर्स बाकी रह गए हैं जो संविधान के लिए लड़ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये गलत है, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये कैसे हो सकता है कि हम एक लॉ बनाएं और वहां प्रधानमंत्री और उन्हीं के एक मंत्री को इंचार्ज रख दें कि इलेक्शन कमिश्नर कौन सिलेक्ट करे। तो बहुत ही interesting phase of our democracy में हम बैठे हैं। एडीएम जबलपुर के बारे में जब हम बात करते हैं, शायद कुछ सालों बाद हम ये इलेक्टोरल बॉन्ड केस के बारे में बात करेंगे, जो लोगों ने उसको माना उसके बारे में बात करेंगे, जो लोगों ने उसको डॉज करने की कोशिश की उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन एज एक्टिव सिटीजनरी आप ये जान लो कि अभी भी पूरा इलेक्टोरल इंफॉर्मेशन बाहर नहीं आया है। हर दिन हर बंदा कोशिश कर रहा है कि इस डेटा को किसी तरीके से कॉम्प्रोमाइज किया जाए, पूरा सच बाहर ना आए। अगर बाहर आए तो ऑफिशियली तो नहीं आए कि बोले कि अच्छा ठीक है आप पर्सनली मैच कर लो। लेकिन 15 तारीख तक हम इस केस को काफी क्लोजली मैच कर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि किसकी मैचिंग किसके साथ होगी और इंफॉर्मेशन आप तक लाते रहेंगे। Many thanks for watching.